हालो जी नमस्ते मैं मदू अपने यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूं आज चलिए बनाते हैं भाग दोड़ से भरी दिन चर्या में एक टेस्टी और सूपर हेल्दी नास्ता उसके लिए एक कटोरी ओवर नाइट सोक के लोबिया लेंगे उसमें पानी और पान चे गारलिक डाल के उसे पेश्ट बना लेंगे और थोड़ी सी पानी अगर अब सकता हो तो थोड़ी और डाल दे और ऐक्दम फाइन पेश्ट बनाने के बार इसमें दो बड़े चम्मच राइस फ्लोर डाल देंगे जिसे चावल कााटा भी कहते हैं आप अच्छा क्रिस्पीनेस आता है और यह हेल्दी के साथ साथ क्रिश्प लगे नास्ते तो खाने में भी लजीद लगते हैं अब इसमें थोड़ी पानी डाल देंगे, नमक डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, हाप छोटी चम्मच हल्दी डाल देंगे, ताकि इसमें एक अच्छा सा टेक्स्चर आये, कलर आये, और कलर दिखने में खाने में भी अच्छी लगे, अब इसे आधे गंटे के लिए रख देंगे साइड ने toward. अब इसके साथ खाने के लिए चटनी बनाएंगे उसके लिए एक कड़ाई में थोड़ी सी जीरा डालेंगे तेल डालेंगे दो हरी मिर्ची डाल देंगे चार गार्लिक डाल देंगे एक बड़े साइज के कटे हुए टमाटर डाल देंगे लाल वाले जो हते हैं न देसी टमाटर अगर देसी नहीं है तो वो भी टमाटर डाल ऐसे अच्छ अच्छा पंज निकल जाए अच्छे से निया किसी को आप खिला देंगे न दोसे के साथ या फिर पकोडे के साथ भी इडली के साथ भी तो यह चटनी खाकर वह खुस हो जाएगा और आपकी रेसिपी जरूर पूछे गाए यह च्टनी इतनी लजीज़ लगती यह खाने में सिंपल इंग्रीडियंट्स है बट खाने में बहुत स्वाद होता है अब इसमें दो चोटी चम्मच जो नमकीन आती है ने तीखी वाली चटपटी नमकीन वह डाल देंगे और इसे एक पेस्ट बना लेंगे चटनी तयार कर लेंगे मिकसर जार में डाल के पीस ल बटन लगाना तो करीप अबता और सिंपल राई की कतलका लगा सकते हैं देखने में सुनतर भी लगेगा बट यह सिंपल य् Venezuela मुंफली वाली चटनी रिक्सारीन वाली रिचली रहा र्वाली अनली देशी वाली एक दम देशी वाली चटनी लगती है यह खाने में बहुत- घरवाले से इसके साथ कॉंबिनेशन चीले के साथ इसका कॉंबिनेशन बहुत ही टेस्टी होता है अब तवा गरम करेंगे उसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे सफून के लगभब के आप कोई भी तेल इस्तमाल कर सकते हैं जोयaking और यह लोबिया जो है वो खाने में बहूत ही टेस्टी लगता है इसका तड़का भी बनता है डोसा भी बनता है चीला भी बनता आर वह सेवन लड़कियां करती है तो वह बहुत हद तक कंट्रोल रहता है उसके डाइट में जरूर खाना चाहिए यह हार्मोन गरम चीले को बनाने के बाद यह चटनी को कंबिनेशन और रो प्याज जो स्लाइस में कटे हो अनियन्स हो उसके साथ खाने का इसका मजा ही बहुत थी यम्मी होता है यह खाने में बहुत लजीज लगता है आप मेरी रेसिपी एक वार जरू ट्राइब करें अगर मेरी करना ना भूले मेरे चैनल पर नहीं है तो बेल एकन को प्रेस कर दें आगे की रेसिपी के लिए मेरे चैनल पर बने रहें देखिए इस तरह से कच्छे प्याज के साथ एकदम स्लाइस के काट ले और इसे चटनी के साथ खाई यह बहुत ही टेस्टी लग रही है खाने में यम्यमी चीला विद चटनी तयार है कीप वाचिंग लाइक जेर और सब्सक्राइब थैंक यू